उफ, काम में आज मैं इतना ज़्यादा व्यस्त थी और नवरात्रे हैं, नवरात्रों का पूजन हुआ। कुछ दिन पहले मेरे घर में मिस्त्री लगा था, सारे काम देख रही थी और बाहर जो है रेत का ढेर भी लगा हुआ था, जो बची हुई रेत तो लेबर वाला भी आया था, उसके साथ पूरा लग के रेत सारी बोरियों में भरवा के मैंने रख दी है और फिर अब कुछ दिन में सोचती हूँ कि मिस्त्री से नया काम, जो पेंडिंग काम, क्या मुझे और करवाना है। तो आज इतना ज़्यादा थके होने के बावजूद भी मुझे वीडियो बनाने का तो बिल्कुल भी मन नहीं था, पर फिर भी मैंने सोचा नहीं, मुझे जल्दी से बनाना है। मैंने अपने भाई बहनों से जो प्रॉमिस किया है तो आज जो अक्टूबर की तीन तारीख हो गई है और जल्दी से आज मुझे बना देना है, बस बना के मुझे डाल देना है। तो इसी कारण अभी आज जो मैं गार्डन में, नीचे वाले गार्डन में पानी भी नहीं दे पाई हूँ और पौधे ऐसे मुरझाए हुए हो गए हैं। नमस्कार जी, मैं मंजू नेचर लवर चैनल से। तो कुछ दिनों से मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी चल रही हूँ। इस महीने जो आप जानते ही हो कि बहुत सारे तीज त्यौहार भी हैं, नवरात्रों का व्रत और साथ में घर के खूब सारे काम चल रहे हैं। दिवाली भी आने वाली है और दिवाली के साफ़ सफाइयों का भी काम चल रहा है। कोरोना टाइम से जो घर में खूब सारे काम पेंडिंग थे तो सोचा लगे हाथ कुछ ना कुछ काम करवा लिए जाएँ। तो कुछ बस चल रहा है, अभी आगे तक बहुत दिनों तक चलते रहना है इसी तरह से। तो काम के चक्कर में जो है घर में मैंने बताया ना, जैसे कि ऊपर बताया कि मिस्त्री और मज़दूर भी लगे हुए थे, उनका काम भी मुझे खुद ही देखना पड़ रहा था और इसलिए मुझे वीडियो बनाने का, ये वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो ये वीडियो मतलब जो मैंने Contest रखा था उसका रिज़ल्ट वाला, तो वो मुझे सारा उसमें मुझे बहुत टाइम, ऐसे तो मुझे बना नहीं देना क्योंकि मुझे सारे जो आंसर जिन्होंने दिए हैं कमेंट्स वो सब मुझे देखने, चेक करने, नोट करने, तो फिर उसी बेस पे मुझे बनाने थे कितने सही आंसर हैं, कितने सही के आसपास हैं। तो इसलिए ये वीडियो बनाने का टाइम नहीं लग रहा था। तो इस इतने बिज़ी जो शेड्यूल में कल रात जो मैंने आज की बात नहीं कर रही हूँ, आज तो हो गया, कल रात की बात कर रही हूँ। हाँ, तो एक नहीं नहीं हाँ परसों की बात है ये, परसों मैंने बनाया था, कल भी बिज़ी थी। तो मैंने क्या किया कि टाइम निकाला और साढ़े ग्यारह बजे तक मैं लगी रही पूरा मैटर लिखने की। मैं देखती हूँ कि क्या क्या है और तैयारी एक तारीख से चल रही है, एक अक्टूबर से। एक अक्टूबर से भी मैंने वीडियो के सारे काम काज के कुछ देखा क्या लोगों ने कमेंट्स किए हैं, नोट किए हैं, जितने जितने मुझसे हुए तो मैं वही कर रही थी दो तीन दिन से। तो इतना <laughs> मतलब इतना डिफ़िकल्ट होता है ये सब करना।
तो जो वीडियो नंबर Contest के लिए मैंने one thousand six hundred thirty one सोलह सौ इकतीस बनाया था, उसमें जो कमेंट्स आए थे वो टोटल कमेंट्स थे जो एक तारीख को रात को मैंने पूरे चेक किए हैं, तो 99 कमेंट्स थे उसमें। और कुछ तो ऐसे थे कि कुछ उसमें जो उन्होंने Contest से रिलेटेड आंसर दिए थे और कुछ वैसे ही थे। तो टीचर जो ऐसी रही कि उसने <laughs> रूल के खिलाफ जाके स्टूडेंट्स को कंटेंट्स Contest जो रखा था उसके जो आंसर देने थे उसके सारे क्लू दिए, बट फिर भी शुरू शुरू में जो है सबके आंसर गलत थे। और फिर मैंने फिर से कम्युनिटी में एक पोस्ट डाली और बताया था कि आंसर गलत हैं और आंसर में क्या क्या मतलब वो भी मैंने क्लू दिया था। तो क्लू देने के बावजूद भी जो सिर्फ और सिर्फ तेरह आंसर जो बिल्कुल सही हैं, और बाकी जो कई सारे ऐसे आंसर हैं जिनमें से माइनर सी मिस्टेक्स हैं और कईयों में थोड़ी ज़्यादा मिस्टेक्स हैं। तो वो सारे कमेंट्स पड़े हुए हैं उस वीडियो में, मैंने कोई भी डिलीट नहीं किया है, तो आप चेक कर सकते हैं जाकर उसमें। जो सही आंसर जिन्होंने दिए हैं तो उसमें से सही आंसर में से तेरह जो आंसर हैं उसमें से मैंने ड्रॉ से ड्रॉ जो निकाला है, ड्रॉ से मैंने सेवन नेम्स निकाले हैं Winners के। बट जो जिनकी माइनर मिस्टेक्स हैं तो वो भी घबराएँ नहीं, वो भी वीडियो जो है शुरू से लेके एंड तक देखें और उनके भी उनके भी मैंने जो उनके लिए भी तीन लोगों के लिए गिफ्ट निकाले हैं, तो उसमें से किसी का भी हो सकता है, तो आप वीडियो देख सकते हैं। तो इसलिए जो सही आंसर वाले और जिनकी माइनर मिस्टेक्स हैं वो सब जो है वीडियो एंड तक देखें। और जिन्हें गिफ्ट नहीं मिला है तो उन्हें उदास होने की ज़रूरत नहीं है। Contest कोई जहीं इसी जगह पे ये आखिरी नहीं है, ख़त्म नहीं हो जाता है, तो आगे भी इस तरह के बहुत सारे आते रहेंगे। तो चलिए पहले हम ये जान लेते हैं कि आंसर जो सही क्या था। तो मैंने दो वीडियो उसमें रखे थे। एक वीडियो नंबर 1605 में मैंने ये पूछा था कि टोटल पिक्चर्स कितनी है, वो बताना है कि वीडियो में जो थंबनेल है तो वो पिक्चर नहीं गिननी है और बाकी पिक्चर्स बतानी है। तो मैंने बस थोड़ी सी ये देखने के लिए, चेक करने के लिए मैंने ये इसलिए पूछा था कि जो थंबनेल वाली पिक्चर थी ना, वही नंबर एक पे मैंने पिक्चर डाली थी। तो कईयों ने थर्टी फाइव भी लिखा, उन्होंने थंबनेल वाली पिक्चर भी गिन ली और बाद में मेरे बताने के बावजूद कि आंसर गलत आ रहे हैं तो क्लू देने के बावजूद फिर उन्होंने थर्टी फोर कर दिया। तो मैंने टाइम बीच में दिया था कि कोई अगर आंसर अपना चेंज करना चाहता है तो वो पूरा पहले वाला जो आंसर डिलीट कर दे, एडिट नहीं करे। तो एडिटिंग तो फिर आप कभी भी कर सकते हो, मुझे कैसे पता चलेगा आपका फाइनल आंसर। और आंसर एक ही बारी देना है। और जो एक अक्टूबर की रात को जब सब मैंने चेक किए थे तो वो मेरे फिर फाइनल थे, उसके बाद फिर मैंने नहीं लिए, तब से काम स्टार्ट हुआ था ये। तो भले ही वीडियो में जो एक नंबर पे थंबनेल वाली पिक्चर थी तो वो हमें नहीं गिननी थी, तो आंसर है थर्टी फोर पिक्चर्स थी टोटल उसमें। और जो दूसरा वीडियो था, video number one thousand six hundred fifteen, सोलह सौ पंद्रह में मैंने ये पूछा था, ये क्वेश्चन पूछा था कि उसमें जो तीन नंबर पे फूल दिखाया गया है, फूलों की पूरी गिनती करनी है। तीन नंबर पे, तेरह नंबर पे, चौदह नंबर पे, इक्कीस नंबर पे, बाईस और उनतीस नंबर पे कौन से उनको फ्लावर्स दिखे। तो सबने आंसर जो अपने अपने तरीके से दिए और शुरू शुरू में तो गलत भी था, तो फिर मैंने वो ये भी क्लू दिया था कि कोई हल्का सा फूल भी जैसे पहले दिख, दिखता है तो वो ऐसे आंसर उस तरीके से लिखना है। तो उसका आंसर था थ्री नंबर पे वो विंका दिखा, थर्टीन पे भी विंका, फोर्टीन पे भी विंका और ट्वेंटी वन पे भी विंका और ट्वेंटी टू नंबर पर जो मैक्सिकन पिटूनिया और लास्ट में ट्वेंटी नाइन नंबर पर हमें गोम्फ्रेना जो हल्का सा पहले दिखा था और साथ में बोगनविलिया जो बाद में दिखा था, तो इसलिए ट्वेंटी नाइन नंबर पे हमारा हुआ गोम्फ्रेना, ये आंसर था। तो नेम्स निकालने से पहले जो सारे Winners हैं उनको बहुत बहुत मुबारक। और जब आप मेरे गार्डन के सीड्स ग्रो करेंगे और अपन आपके बड़े-बड़े चैनल बन जाएंगे, बड़े-बड़े चैनल आप खोल लोगे तो मुझे याद ज़रूर रखना किस तरह से आपने शुरुआत की Manju Handa Organic Gardening से आपके मिले जो सीड्स उसे उन्हें आपने ग्रो किया। चलिए ये तो मैं आपको ऐसे मजाक में <laughs> कर रही हूँ, आपका जैसा मन करे। मैं तो इसलिए सोच रही हूँ कि कल को आ, अगर मेरा मन ना हुआ, मेरा चैनल बंद हो जाता है, मैं काम नहीं करती हूँ, तो कम से कम मैं ऐसे गार्डन का काम तो देखना करना मुझे शौक़ तो है, दूसरों के वीडियोस देखना भी मुझे शौक़ है, तो मैं फिर आपके चैनल पे जाके वीडियोस देखूंगी और खुश होंगी कि मेरे गार्डन के सीड्स यहाँ पे लगे हुए हैं। तो इस चीज़ पे भी मैं एक बढ़िया किस्सा आपको सुनाऊंगी। तो इससे पहले सबसे पहले जो विनर का नाम है, तो हमारा जो सबसे पहला विनर है तो मैं अभी आपको बताती हूँ। तो लीजिए, हमारे जो पहले विनर हैं वो ये नाम रहा, ये देख लिया आपने, हे तालियां, पहले विनर के लिए तालियां।
तो जो मैंने बताया ना कि मैं आपको किस्सा सुनाऊंगी, ये चीज़ मैंने क्यों बोली, मुझे बहुत ही पसंद आई। वो इसलिए मैंने बोली कि शुरू में मैंने बहुत सारे भाई बहनों के घर में सीड्स जो भिजवाए, तो मैंने कोई Contest नहीं मेरे चैनल पे होता था, तो मैं ऐसे ही शौकिया तौर पे जैसे भाई बहनों के एड्रेस मांग लेती थी, नाम ले लेती थी, तो फिर जैसे आठ दस इकट्ठे मेरे पास एड्रेस हो जाते थे तो फिर मैं उनके घरों में सीड्स भिजवाती थी। तो इसी तरह से एक जो कमल्स क्रिएशन चैनल होता था, वो अभी तो वो वीडियोस नहीं डालते हैं उस पर, तो खाना वगैरह के डालते हैं, तो पंजाब से, तो मुझे बहुत उनका चैनल पसंद था, तो मैं देखती थी उनके चैनल, तो वो भी उनके भी मेरे उस पे चैनल पे खूब कमेंट्स आते थे। तो अभी खैर वो शॉर्ट्स वगैरह डालते हैं अपने बेटे के, तो मैं वो भी ज़रूर देखती हूँ उनके। जैसे कि उन्होंने अपने चैनल पे बताया था तो वो जॉब करते हैं, तो हो सकता है इस कारण वो आगे चैनल ना चला पाए हों, वीडियोज़ के लिए टाइम ना निकाल पाए हों। तो जब मैंने उनको सीड्स भेजे तो उन्होंने क्या किया कि अपने चैनल पे स्पेशली मेरे लिए जो है वीडियो बनाया और मेरा thanks किया। ऐसे तो उन्होंने thanks किए, पर अपने उस पर बना के कि Manju Handa organic gardening channel से मुझे कौन कौन से सीड्स आए हैं, तो मुझे सच में उनकी बात इतनी बढ़िया दिल को छू गई, मतलब आज तक भी मुझे याद है। मैंने कहा ऐसे तो अपने चैनल पे दूसरे के लिए वीडियो लोग कम ही बनाते हैं, बहुत कम ऐसे होते हैं। तो फिर उनकी बात मैंने हमेशा ही याद रखी। तो फिर कुछ टाइम बाद द लल्लन टॉप जो न्यूज़ चैनल है, ये मैंने वीडियो में शेयर किया था, तो उन्होंने मेरे चैनल के बारे में उन्होंने लिखा था, कहा था, वीडियो में कहा था। तो मुझे किसी का भाई बहन का कमेंट आया था कि आपके चैनल में, द लल्लन टॉप चैनल में कहा गया है, मैंने देखा तो मुझे भी बड़ी खुशी हुई। फिर वो कमल्स क्रिएशन वालों ने जो जैसे किया था, मुझे उनकी बात दिल को छू गई थी, मैंने भी फिर वैसे ही किया। मैंने भी जो द लल्लन टॉप वालों का वीडियो बना के, स्पेशल उनके लिए वीडियो बना के उनका thanks किया। तो जो लल्लन टॉप वालों ने, न्यूज़ चैनल वालों ने मेरे चैनल की अपने चैनल पे तारीफ़ की थी, तो इस तरह से thanks करना तो मेरा बनता ही था। ये बात तो जो मुझे दिल को छू गई, बस मैंने ऐसे किस्सा ये बयान किया है, आपको बताया है। ये ज़रूरी नहीं कि आप भी ऐसा करें। तो चलिए आगे बातचीत करने से पहले जो हम अपना सेकंड नेम बता देते हैं कि दूसरे नंबर पर कौन है, कौन विनर है।
तो सेकंड नेम जो निकला है ड्रॉ में से वो ये है जिनका बिल्कुल सही आंसर था। तो ये आप देख सकते हैं, अपना नाम नोट कर सकते हैं। हे, इनके लिए तालियां। तो आगे मैं बात बताती हूँ, जो नए नए भाई बहन मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो वो सोचते होंगे कि पता नहीं मैं जो Contest रखती हूँ पैसे कमाने के लिए रखती हूँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे कि मैं, मैंने शुरू में पहले बता दिया आपको कि जो पहले मैं कोई मेरे, मेरे चैनल पे Contest का जन्म नहीं हुआ था, मैं तो सीड्स ऐसे ही देती थी। और जो Contest वगैरह इस तरह से पैसे कमाने के लिए रखते हैं तो वो फिर अपने गार्डन के बढ़िया बढ़िया सीड और सब तरह के और इतना सारा पैक बना के थोड़े ही ना देते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा अगर बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू पे मैं जाती तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा दस सीड्स का पैक बना देती, उस तरह से मैं करती। और जब मैं Contest नहीं रखती थी तो फिर जिन्हें मैं सीड ऐसे ही भेजती थी एड्रेस पूछ के, तो फिर सब भाई बहन इकट्ठे कमेंट करते थे कि हमें भी सीड्स भेजो, हमें भी सीड्स भेजो। तो फिर वो उनकी डिमांड को पूरा करना जो मेरे लिए पॉसिबल नहीं था, तो मैं तो एक लिमिट तक कर सकती हूँ। तो फिर ऐसे सबको ख़राब लग सकता था कि इन्हें भेजा हमें नहीं भेजा। तो फिर मैंने सोचा कि सही तरीके से कैसे जो काम किया जाए तो उनको बुरा भी ना लगे और फिर अपने टर्न का वो वेट कर सकते हैं, तो वो भी थोड़ी सी मेहनत कर लें भाई। तो इसलिए फिर तब से मैंने मेरे चैनल पे Contest रखा और अभी आपके सामने ही है, इस तरह से चल रहा है। तो आप ये भी सोच सकते हैं कि मैंने Contest रखा जो उससे मैं बड़े पैसे कमाती हूँ, तो ऐसा नहीं है, मुझे हर महीने जो पैसे नहीं मिलते हैं। जब कभी हंड्रेड डॉलर हो जाते हैं तो फिर मेरे अकाउंट में थोड़े से हंड्रेड डॉलर उतने ही पैसे आते हैं, तो ऐसा कुछ भी चक्कर नहीं है। और उससे ज़्यादा तो मेरे खूब सारे खर्च हो जाते हैं। तो मेरा ख्याल है अब आप समझ चुके होंगे कि मेरे चैनल पे Contest का जन्म किस तरह से हुआ और मैंने क्यों किया। तो चलिए अब हम थर्ड नेम निकालते हैं बातों के साथ साथ। तो हमारा जो थर्ड नेम है वो ये है, ये अच्छे से देख लीजिए। अब जो है थोड़ा शाम होने जा रही है और ये देखिए ये थर्ड नेम मेरे ख्याल से आपने देख लिया होगा। मैं एक बारी फिर ऐसे हाथ पे रख के बता देती हूँ, ये इस तरह से देख लिया होगा। हे, इनके लिए भी तालियां।
इन्हें हालाँकि पहले भी मेरे गार्डन के सीड्स मिल चुके हैं और मुझे नहीं मालूम कि इन्होंने कोई अपना चैनल बनाया हुआ है कि नहीं है। कई बारी भाई बहन जो कमेंट्स करते हैं वो अलग अलग नेम से करते हैं और उनके जो चैनल खोले हुए होते हैं वो अलग नेम से होते हैं और कईयों के सेम नेम से कमेंट करते हैं और वही चैनल में भी वही नाम होता है। हाँ, आगे मैं आप सबके लिए एक ज़रूरी बात ये बता दूँ कि आप जल्दी से जल्दी अपना सही एड्रेस मुझे भेज दें और उसमें एड्रेस में किसका नाम भेजना है, जो जिस नाम से आपके घर में पोस्ट आती है जानते हों उनका नाम लिखना है और सिटी का नाम लिखना है, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट का नाम, घर के आसपास कोई लैंडमार्क है जैसे कोई स्कूल बना है या कोई मशहूर बिल्डिंग कोई भी बनी है और कोई स्टोर हो या कोई मॉल हो, कुछ भी मतलब जो मशहूर चीज़ हो जिसे कोई जानते हों जैसे, तो ताकि जो डिलीवरी वाला आए आपके घर के आसपास तो उस, उसे कोई असुविधा ना हो आपके घर तक सीड पहुँचाने में, वो आराम से आ जाए। और हाँ, पिन कोड लिखना ना भूले, पिन कोड आपने ज़रूर अपना सही सही बताना है। कई बार मेरे कई जो भाई बहन हैं वो केयर ऑफ करके लिखते हैं अपना नाम, तो जो केयर ऑफ करके लिखते हैं तो वो उस बंदे को जब बंदे को ये बता दें कि हमने आपका नाम लिखा है एड्रेस के लिए, तो जब आपको हमारी पोस्ट मिले तो आप हमारे तक पहुंचा देना। कई बार ऐसा होता है कि केयर ऑफ करके जिनका नाम लिखा होता है वो ले लेते हैं और फिर आपको पहुंचाएँगे नहीं आप तक, फिर आप मुझसे शिकायत करोगे कि मैडम हमें तो मिला नहीं वो, तो इसमें तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकती। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, अब इतने सारे नाम मैंने इकट्ठे निकाले हैं तो फिर ये तो होगा ही, और बातचीत करना भी आपके साथ ज़रूरी था ताकि आपको आगे जब मैं Contest रख पाऊँ तो आपको उसका पता चल पाए। तो आप सब जो Winners हैं वो जल्दी से जल्दी अपने एड्रेस भेजें, क्योंकि जब सब इकट्ठे एड्रेस भेजते हैं तो फिर आगे का काम जो शुरू होता है, और इकट्ठा मैं करना पसंद करती हूँ, एक एक करके नहीं, सब इकट्ठा काम होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा थकावट भरा होता है। बट जब तक मैं इस काम को अगर कर सकती हूँ तब तक मैं इसे ज़रूर करना पसंद करूँगी। अगर मुझसे नहीं होगा तो फिर मैं नहीं करूँगी, तो ये चीज़ है। तो अगला फोर्थ नेम निकालने से पहले मैं ये एक चीज़ दोबारा जो कि मैंने वीडियो में कही थी, रूल एंड रेगुलेशंस वही रहेंगे। जो जिनको भी मैं ये सीड्स भेजती हूँ वो इंडियन होने चाहिए। अगर इंडिया के बाहर से कोई होता है तो फिर अगर उसका नाम बाई चांस कहीं गलती से मुझसे आ जाता है, मुझे नहीं पता होता है, तो फिर मैं उन्हें सीड जो है नहीं भेज सकती हूँ। तो उनकी जगह फिर मैं किसी दूसरे को जो होगा फिर उनको दे सकती हूँ।
तो ये मेरा फोर्थ नेम है। ये देखिए आपको दिख रहा है, आपने नोट कर लिया ना? हे, आपके लिए भी तालियां। हाँ, तो आगे मैं जो ज़रूरी बात आपसे करूं, जिन भी Winners को ये सीड्स मिल रहे हैं वो इनकी कदर करें, क्योंकि इस काम के पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत है। बाहर से सीड्स मंगवाने से लेके छोटी पौध तैयार करना, बड़े पौधे बनाना, फिर सीड तैयार होता है उन्हें हार्वेस्ट करना, सुखाना, स्टोर करना और पैकिंग वाला काम तो बहुत ही ज़्यादा कठिन होता है। और हर एक पैकेट में एक एक करके पुड़िया बनाना और पुड़िया के ऊपर सीड का नेम भी लिखना, तो ये सब बहुत मेहनत भरा काम है। हाँ, एक और चीज़ मैं शेयर कर दूं, जो मैं तीस इकतीस तरह के सीड्स दे रही हूँ, तो इस पे मैंने स्पेशली वीडियो बनाया है कौन-कौन से सीड को कब कब ग्रो करना है, और इन सब पे मेरे चैनल पे वीडियोस भी बने हुए हैं, इनकी केयर कैसे करनी है, कैसे लगाना है, तो वीडियो आप सर्च कर सकते हैं और वो वीडियो भी देख सकते हैं। और जैसे स्कारलेट फ्लैक्स जो रेड फूल खिलते हैं अलसी के, तो वो देखना चाहते हैं तो स्कारलेट फ्लैक्स लिखें, dot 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 Manju Handa organic gardening channel लिखें, तो आपके मोबाइल स्क्रीन पे उससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आ जाएंगे, तो आप देख सकते हैं, आपको हेल्प मिल जाएगी। या फिर आप कोई और जो भी मैंने सीड्स बताए हैं वो उनमें से ग्रो करना चाहते हैं तो सब पे वीडियोस बने हुए हैं, तो आप हेल्प ले सकते हैं। और सीड्स की कदर करने में ये भी चीज़ आती है कि आप अपने यहाँ का मौसम देख लें और अच्छी मिट्टी बनाएं, तब ग्रो करें जब अच्छे से ये ग्रो हों। तो ऐसा नहीं कि सीड्स आए और इनको ऐसे कहीं इधर उधर फेंक दें, तब तो अगर बरसात हो रही होगी आपके तो फंगस लग जाएगी, सीड्स ख़राब हो जाएंगे। और जिन सीड्स को अभी ग्रो नहीं करना है तो उन्हें फिर आप सुखा के अच्छे से स्टोर कर लें। और अगर आपके यहाँ मौसम ऐसा नहीं है कि अभी ग्रो नहीं होने हैं, जहाँ कई जगह ऐसी होती हैं जहाँ पे साल भर ग्रो हो जाते हैं, अलग-अलग मौसम में हो जाते हैं, तो वो अपने मुताबिक इस तरह से करें। तो अगला पांचवा नेम है जो मेरा, तो आप नोट कर लीजिए, देख लीजिए। शाम का टाइम हो रहा है और मेरे यहाँ मोबाइल स्क्रीन पे कुछ अच्छे से दिख भी नहीं रहा है। ये देखिए, तो नोट कर लिया होगा आपने। हे, इनके लिए भी तालियां। तो ये मेरा फिफ्थ नेम भी हो गया और मैंने अपने गार्डन के बेहतरीन सीड्स जो हैं आपके ये इसमें भेजे हैं। तो किसी कारणवश आपकी गलती से ग्रो नहीं होते हैं तो प्लीज़ मुझे ब्लेम ना करें कि मैंने अच्छे नहीं भेजे हैं, तो मैंने अच्छे ही भेजे हैं। और अगर मुझे इस तरह से कुछ ख़राब चीज़ें करनी है तो फिर मैं इतने भेजूँगी क्यों, तो ये आप खुद सोच लें। और।
दूसरा, सीड्स ग्रो करने से पहले अच्छी मिट्टी भुरभुरी तैयार कर लें। मिट्टी के बारे में भी अभी मैंने वीडियो बनाया कि किस तरह की मिट्टी में जो मैं सीड ग्रो करना पसंद करती हूँ, और जिससे अगर आप अपने से पहले से ग्रो करते आए हैं, अगर आप जिस मिट्टी में आपके जहाँ अच्छे से लगते हैं तो उसी तरह की आप मिट्टी बनाएं, उनकी केयर करें। और अगर बहुत ज़्यादा बारिशें जैसे तेज़ हो रही होंगी तो उससे बचा के रखें, थोड़ा ऊपर शेड वगैरह पड़ा हो, कितनी धूप चाहिए वो, इन सब चीज़ों का आप ख्याल रखें, तब सीड्स ज़रूर ग्रो होते हैं और उनकी केयर भी हो जाती है। तो अगर आप नए नए हैं, सीड्स ग्रो करना चाहते हैं तो बिना जानकारी के सीड्स ग्रो मत करिए। अगर आप नए नए हैं, आपका नाम इस लिस्ट में आ चुका है, विनर की लिस्ट में आ चुका है, तो प्लीज़ पहले उस पौधे के बारे में जानकारी लीजिए, किसी की आस पड़ोस में बंदे की हेल्प ले लीजिए, फिर शिकायत मत मुझे करिए कि इतने सीड्स भेजे मैडम आपने, हम तो हमारे तो उगे नहीं, हम उगा नहीं पाए, केयर नहीं कर पाए, तो उसमें मैं कुछ नहीं कर सकती। तो फिर मुझे लगेगा कि इससे बेटर होता कि कोई ऐसा इंसान होता कि जो केयर कर पाता अच्छे से, तो उसके यहाँ सीड ये चले जाते तो वो ज़्यादा बढ़िया रहता। तो इस इन सब चीज़ों का आप ख्याल रखें। तो कई बार ऐसे भी होता है कि हमारे जो ज़रूरी सीड्स होते हैं तो हमारी लापरवाही के कारण वो ख़राब हो जाते हैं, उग नहीं पाते हैं, तो फिर लंबे टाइम तक हमारे गार्डन में वो आते भी नहीं हैं और कई बार वो मिलते भी नहीं हैं और हम उन्हें याद करते रहते हैं कि हाँ काश हमने थोड़ी सी केयर की होती तो हम उन्हें बचा पाते, तो आगे भी वो हमारे गार्डन में बने रहते। तो ये चीज़ मेरे साथ कई बारी होती है और उसके लिए फिर मैं मुझे बहुत ज़्यादा बुरा सा मन में महसूस होता है। तो अगला जो हमारा नाम है वो ये है। तो मेरे ख्याल से आपने पढ़ लिया होगा, देख लिया होगा और जल्दी से जल्दी सब एड्रेस भेजने की कोशिश करें। अगर आपका, मैं ज़्यादा टाइम तक रुकूंगी नहीं, अगर ज़्यादा टाइम तक रुकूंगी एक दो बंदों के लिए अगर नहीं आते हैं उनके, तो फिर बाकी बेचारे तो ऐसे बैठे रहेंगे ना, इसलिए फटाफट अगर एक दूसरे को जानते हैं तो कमेंट करके बता दें, भाई तू भी जल्दी से अपना एड्रेस भेज दे। तो अभी आज जब मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो उसी टाइम अपना एड्रेस मुझे भेज दें, ताकि मैं फटाफट काम निपटा सकूँ, क्योंकि इन काम को आगे करने के लिए मुझे बहुत मेहनत लगने वाली है। ये सब एड्रेस मैं नोट करूँगी, फिर मैं टाइप करवाऊँगी, उसके बाद फिर मैं लिफाफों पे उनको चिपकाऊँगी, और भी मुझे बहुत सारे काम करने हैं, टेप वगैरह लगाऊँगी। और जिनके यहाँ बरसात वगैरह हो रही हो रास्ते में अगर सीड वगैरह भीग जाएं तो वो खोल के अपने अच्छे से धूप लगवा लें और धूप लगवा के अलग-अलग रख के फिर आप उन्हें ग्रो अपने टाइम से मतलब कर लें, ये देख लें आप। तो ये हमारा छः नंबर हो गया है, इनके लिए भी तालियां।
तो मेरे जो गार्डन के सीड्स हैं वो इंडिया की कई सारी स्टेट्स में जा चुके होंगे और मेरे हस्बैंड के कई सारे फ्रेंड्स जैसे कई जगहों से आते हैं, जहाँ मिलते हैं तो उनके यहाँ से भी मुझे सीड्स आते हैं, बट उनकी भी डिमांड रहती है कि मेरे गार्डन से उनको सीड्स मिलें। तो अभी भी मुझे जो मेरे हस्बैंड ने बोला है कि उनके कुछ फ्रेंड्स आ रहे हैं, उनके लिए जो मुझे सीड्स के लिए पैकेट तैयार करने हैं, तो है तो मेरे लिए बहुत मुश्किल, पर फिर भी मैं ज़रूर करूँगी ये काम। और सीड्स भिजवाने से कहीं भी अगर जैसे आपको भिजवाती हूँ, जहाँ किसी अपने जानने वाले को, जहाँ अपने मेरे हस्बैंड के जो जानने वाले होते हैं, तो इसके पीछे मेरा मकसद यही होता है कि जैसे मेरी बगिया महक रही है, आपकी भी बगिया महके। और आप अगर चैनल वगैरह खोलते हैं तो आप हमें बताएं, मुझे बताएं कि हाँ ये जो आपके सीड मिले हैं तो ये हमारी बगिया ये इस तरह से खिल रही है। तो सच में ये बहुत ही मेरे लिए यही खुशी की बात होती है, मेरे लिए यही जो इनाम वाली बात जो होती है असली यही है। हाँ, कई भाई बहन ऐसे भी हैं जैसे जिनको मैंने मेरे यहाँ से सीड्स गए हैं, तो उन्होंने उस जिन जिस नाम से वो कमेंट्स मुझे मेरे चैनल पे उनके आते हैं तो उस नाम से उन्होंने नहीं खोले, अलग नाम से उन्होंने खोले हैं। बट वो मैंने देखा कि ये शेयर करना पसंद नहीं करते कि हाँ मैडम हमने इस चैनल, ये इस नाम से हमने अपना चैनल खोला है, जहाँ आपके जो हमें सीड्स मिले हैं, हमने ग्रो किए हैं, जो किस तरह से लगे हैं। मुझे नहीं मालूम कि इसके पीछे क्या कारण है, बस मुझे तो खुशी <laughs> मिलती है कि मेरे गार्डन के सीड्स कहाँ कहाँ उगे हैं। तो इंडिया के बहुत सारी स्टेट्स में जो है मेरे गार्डन के सीड्स गए हैं। तो बस मुझे ये अच्छा लगता है कि मेरे गार्डन के सीड वहाँ फूल लग रहे हैं, खिल रहे हैं। तो अगला जो सेवन्थ नेम है जो मेरा, वो ये है। ये मेरा ख्याल से आपने ये पढ़ लिया होगा, देख लिया होगा, नोट कर लिया होगा और जल्दी से जल्दी मुझे अपना एड्रेस भेजें। और जी ये मैंने बता दिया कि ठीक से भेजना है। हे इनके लिए भी तालियां। तो ये सब ऊपर जो सात नाम मैंने निकाले हैं ये उनके लिए ड्रॉ था जो जिनके आंसर बिल्कुल तेरह लोगों ने जो बिल्कुल सही आंसर किए थे और सात लोगों के जो नाम निकालने थे ड्रॉ से ये निकले थे। तो अब मैं जो आगे तीन नाम और निकालूंगी वो मैं अपनी मतलब अपनी तरफ से मैं उनको सीट्स देने वाली हूँ, बट उन्होंने भी Contest में हिस्सा लिया है और उन्होंने उनकी जो माइनर सी मिस्टेक रही हैं। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से नाम हैं अगले, तो हो सकता है इसमें आपका नाम भी आ जाए। हाँ, अगला नाम बताने से पहले मैं ये बता दूँ कि अभी तक सर्दियों के जो सीड मैंने कोई भी ग्रो नहीं किए हैं, तो गूगल पे आ रहा है कि पाँच तारीख से जो बारिश होनी है, कुछ दिनों के लिए बारिश बताई है। तो पिछली बारी भी ऐसा हुआ था कि मैंने सीड्स ग्रो किए थे और बहुत सारे सीड्स जो मेरे पानी में बह गए थे। और ये सब देख लें, जहाँ फिर आपके कवर्ड एरिया हो, साथ में धूप भी आती हो, तो उस तरह का देख के फिर आप अभी से ग्रो करना शुरू कर दें। जैसे कोई हार्ड वाले थोड़े होते हैं तो वो लगा सकते हैं पहले से, कोसमोस वगैरह या कोई और तरह के कई तरह के वो लगाना शुरू कर दें, आप देख लें। तो मैं भी सोच रही हूँ कि चार पाँच दिन में मैं लगाना शुरू कर दूँगी, क्योंकि मेरे बहुत सारे घर के पेंडिंग काम पड़े हुए हैं। तो इस बारी जो फोकस है मेरा पहले घर के कामों की तरफ है, और फिर मैं जो जो मुझसे ग्रो हो पाएगा तो मैं फिर वैसे वैसे करूँगी। हो सकता मैं ज़्यादा ना भी ग्रो पा कर पाऊँ, क्योंकि नवंबर तक मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी रहने वाली हूँ। तो अगला मेरा जो एट्थ नंबर पर नाम है वो है ये। तो इन्होंने भी Contest में हिस्सा लिया और इनकी माइनर सी मिस्टेक है। इनके लिए भी, इनको मेरी तरफ से ये गिफ्ट जाता है, ये मैंने ड्रॉ नहीं रखा है। इनके लिए भी तालियां है। तो मेरा ख्याल है इन्होंने नाम अपना नोट कर लिया होगा। तो मेरे कई भाई बहन डिमांड करते हैं कि हमें सीड्स भेज दो, हमें भेज दो, तो मैं इस तरह से नहीं भेजती हूँ। जो मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं जहाँ फिर जो जब मैं Contest रखती हूँ तो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो जिनके सही आंसर होते हैं उन्हीं को मैं ड्रॉ से निकाल के जो इस तरह से देती हूँ। और जिस तरह से आज आपने वीडियो देखा होगा तो आपको पता चल जाएगा। और जब भी कभी मैं Contest रखती हूँ, अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि मैं अगला Contest कब रख रही हूँ, तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो ये सब तो मैं इसी तरह से करती हूँ, क्योंकि ये मेरे लिए सीड्स इस तरह से हर एक को सीड्स भेजना पॉसिबल नहीं है। इसके लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, दूसरों से हेल्प लेनी पड़ती है, चूँकि मेरे, मुझे अपने हस्बैंड को भी कहना पड़ता है, उन्हें आगे फिर कहीं कहना पड़ता है, वो भी मेरे हस्बैंड भी खूब बिज़ी रहते हैं और फिर दूसरे से काम करवाना पड़ता है। चाहे कई ऐसा भी होता है कि मेरा काम फ्री भी हो सकता है, बट हमारा नेचर ऐसा कि हम किसी की कभी फ्री में हेल्प नहीं लेते हैं, तो हम कुछ ना कुछ उन्हें पैसे वगैरह ज़रूर देते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं।
तो इसलिए पैसे तो मैं खूब मुझे खर्च करने पड़ते हैं इस काम के लिए और टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है। और फिर इस चक्कर में घर के भी खूब सारे जो काम है वो पेंडिंग मेरे रह जाते हैं। तो इसलिए आप जान गए होंगे कि Contest रखने पर ही मैं अपने गार्डन के सीड्स जो देना पसंद करती हूँ। तो ये मेरे लिए सुविधाजनक रहता है। अगला जो मेरा नाइन्थ नंबर पे जो जिन्हें मैं अपनी तरफ से गिफ्ट दे रही हूँ वो ये नाम है, उनका नाम है। तो इन्होंने भी Contest में हिस्सा लिया और Contest में इन्होंने पार्ट लिया और माइनर सी मिस्टेक थी इनकी, तो बाकी सब ठीक था। तो इनके लिए भी हे तालियाँ। तो मैं जो अपने गार्डन के सीड्स देती हूँ वो मैं अपने तरीके से देखती हूँ, चूज़ करती हूँ कितने मेरे पास सीड्स हैं। तो मैं दूसरों की डिमांड पे कि ये सीड हमें चाहिए तो उस तरीके से नहीं देती हूँ, क्योंकि जो मेरे पास जैसे हिसार यूनिवर्सिटी से आए तो वो मेरे बच्चे सब्जियों के मेरे पास थे इतने हैं, मैंने अपने लिए रखे हैं कि मैं दे सकूँ। उनमें से मैंने वेजिटेबल्स के दिए या फूलों के जो मेरे पास जितने अपने लिए रखे हैं या किसी और अपने फ्रेंड्स को मैंने देने हैं, उसके बावजूद जो मेरे पास हैं जितने मैं दे सकती हूँ तो उनमें से मैंने दिए हैं। तो इस तरह से मैं देती हूँ। अगर आपको ये सीड्स वगैरह पसंद नहीं आते हैं तो आप अपने दाएँ बाएँ पड़ोस में अपने फ्रेंड्स को दे सकते हैं, उनकी बगिया सजा सकते हैं जिनको कि इनकी ज़रूरत हो। तो चलिए जल्दी से सब अपने एड्रेस मुझे सेंड कर दीजिए और फिर मुझे कई बारी वो चेक भी करने पड़ेंगे कि कहीं नोट करने में मुझसे कोई मिस्टेक तो नहीं हुई है। तो इस तरह से एड्रेस मत भेजें कि मुझे बार बार आपको कमेंट करके पूछना पड़ा, क्योंकि मैं आजकल बहुत बिज़ी हूँ, मैं बता ही चुकी हूँ, आप भी बिज़ी होंगे, तीज त्यौहार इतने चल रहे हैं। तो ठीक ठीक सही सही पहले नोट कर लें कागज़ पे, सोच लें क्या क्या भेजना है, तो फिर एड्रेस आप उसी तरीके से भेजें। हाँ, जब भी आपके एड्रेस आ जाएंगे, आगे के काम मुझे पूरे करने हैं, जैसे टाइप वगैरह करवाने, खुद नोट करने हैं, बार बार चेक करने हैं, टाइप वगैरह चिपकाने हैं, तो देखना है कोई मिस्टेक वगैरह तो नहीं हुई है। और आखिरी में जो मेरा काम जो होता है वो सिर्फ आपके तक पोस्ट करवाना है, यहाँ तक मेरा काम ख़त्म हो जाता है। आपने जैसा एड्रेस दिया होगा उसी हिसाब से आपके वहाँ तक पहुँचेंगे। अगर ख़राब एड्रेस होगा, कई बारी कई बारी ऐसा हुआ है कि एड्रेस मुझे ठीक से नाम नहीं था, तो बेंगलोर से एक भाई बहन का था, तो वो नाम में मिस्टेक थी, तो बेंगलोर में सीड्स पहुँच चुके थे और फिर मैं अपना एड्रेस नहीं लिखती हूँ उस पर तो सीड्स वो ना उनको मिले और फिर मेरा मनी भी वेस्ट गया, मेरा टाइम भी वेस्ट हुआ और इतने सीड्स भी वेस्ट गए, ना उनको सीड्स मिले और फिर वो ये चक्कर हुआ। तो ना मेरे पास वापस आए तो वहीं कहीं रह गए, वो बीच में वहीं होंगे। तो इसलिए जब भी पोस्ट आएगी तो आप पता कर लेना, मैं बता दूँगी कि इस तरीके को मैंने सेंड कर दी है, मैं जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करूँगी। तो आप फिर खुद ही चेक कर लें कि आपकी पोस्ट आनी है तो ये देखते रहें। तो इसलिए जब आपकी पोस्ट आनी आ, आने वाली होगी तो उस पर आप खुद ही ध्यान रखें। तो मेरा काम बस पोस्ट करने तक है, बाकी आपको मिले ना मिले वो आपके एड्रेस पे, जगह पे डिपेंड करता है, आपने क्या एड्रेस लिखा है, सही लिखा कि नहीं लिखा है। तो मैं आगे सोच रही हूँ कि मैं इस तरह के Contest बीच बीच में रखूँ और सीड आप खुद सेव कर लो, तो देखो क्या बनता है। तो अगला नाम लेने से पहले मैं फिर एक बारी बोलूँगी कि प्लेन्स एरियाज़ वाले, प्लेन्स वाले जो मैदानी इलाके वाले होते हैं, प्लेन एरियाज़ वाले वो तीन चार दिन में जो सीड्स ग्रो करना शुरू कर दें। अगर उनके यहाँ थोड़ा ठंडक आ गई है तो अभी से वो करना शुरू कर सकते हैं, सब तरह के सीड वो अभी लगा सकते हैं। और पहाड़ी इलाके वालों ने तो उनके तो ठंड पहले से शुरू हो जाती है, तो वो तो उनके तो लगना शुरू हो चुके होंगे। तो अगला जो टेंथ नंबर पे मेरा जो जा रहा है वो नाम ये है, तो इनका अपना चैनल है, ये देखिए मैंने इनका चैनल कई बारी देखा हुआ है। तो ये है इनका नाम। तो इनकी भी माइनर सी मिस्टेक है, जो लास्ट में वो ट्वेंटी नाइन नंबर पे गोमफ्रेना था, उसके साथ ही वो दिख रहा था, हल्की सी झलक गोमफ्रेना की दिखी थी और बोगनविलिया की, तो इन्होंने ट्वेंटी नाइन नंबर पे गोमफ्रेना प्लस वो लिख दिया था बोगनविलिया, तो गोमफ्रेना पहले आता है तो इसलिए गोमफ्रेना था आंसर, तो इनको जाता है। हे, इनके लिए भी तालियां। तो मेरा ख्याल है वीडियो आपको पसंद आया होगा। और जिन मेरे भाई बहनों को सीड्स अभी इस टाइम ड्रॉ में उनके नाम नहीं निकले हैं तो कोई उदास होने की ज़रूरत नहीं है। हम कोशिश करेंगे कि जल्दी फिर से हम Contest लेकर आएँ और आप पार्टिसिपेट करें और फिर आपके भी नाम निकलें। और ध्यान से जब आप पार्टिसिपेट करते हो तो चीटिंग ना करें, ध्यान से अपना वीडियो देख के फिर करें, फिर आंसर दें। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। अब इतने सारे नाम निकाले हैं तो वीडियो लंबा हो गया है, तो इसलिए सॉरी।